डियर स्टूडेंट्स, आज मैं नॉन कॉर्डेट जूलॉजी के सेशन थ्री में फाइलम प्रोटोजोआ का तीसरा ऑर्गेनिज्म Leishmania donovani के विषय में बताने जा रहा हूँ। Leishmania donovani का संबंध एक बड़े ही कॉमन बीमारी से है जिसका नाम आप सबने सुना है। इसे लोग Kalazar के नाम से जानते हैं। यह अफ्रीकन स्लीपिंग सिकनेस उत्पन्न करने वाले एक अन्य प्रोटोजोआ ट्रिपैनोसोमा का सबसे निकटवर्ती रिश्तेदार है, जो कि हमारे इंडिया में पाया जाता है। यह एक फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोआ है, इसलिए इसके क्लास का नाम मास्टिगोफोरा या फ्लैजिलेटा है, फैमिली ट्रिपैनोसोमाइडी है और जीनस लेशमानिया तथा स्पेसीज डोनोवान है। वास्तव में लेशमान और डोनोवान ये दो वैज्ञानिक थे जिन्होंने इसकी खोज की थी। इन्हीं के सम्मान में इस स्पेसीज का नाम Leishmania donovani रखा गया है। This parasite was discovered by Leishman in and Donovan in 1903 independently in blood and body fluid of people affected with Kalazar. In honor of these scientists, it is named as Leishmania donovani. अब सर्जेंट ब्रदर्स नाम के वैज्ञानिक ने Leishmania donovani के वेक्टर फ्लेबोटोमस नामक इंसेक्ट की खोज किया। यह मॉस्किटो नहीं है, यह एक फ्लाई है जिसे आमतौर से हम लोग सैंड फ्लाई कहते हैं। यह नदी के किनारे के दियारा वाले जगह पर जहाँ खेती होती है, खेतों में, जंगलों में और अंधेरे बड़े-बड़े गोदामों में पाया जाने वाला फ्लाई है। यह एक ब्लड सकिंग फ्लाई है, ब्लड पीने वाला फ्लाई, और अंधेरे में रहना पसंद करता है।
चूँकि शाम के समय यह खेतों और दियारा की ओर से आते हुए दिखाई पड़ता है, जंगलों से बस्ती की ओर आते दिखाई पड़ता है, इसलिए लोग इसे सैंड फ्लाई नाम देते हैं। ऐसा ही एक फ्लाई है सेसी फ्लाई, जो कि अफ्रीका में स्लीपिंग सिकनेस उत्पन्न करता है, यानी वह ट्रिपेनोसोमा का वेक्टर है। The parasite causing this disease is a flagellated protozoan of family Trypanosomatidae that lives in the body of many wild animals and birds. मतलब, मतलब कि यह पैरासाइट जो फ्लैजिलेटा है, यह सिर्फ आदमी के अंदर नहीं बल्कि यह जंगली जीवों के अंदर, कुत्ते में, बिल्लियों में, फॉक्स में, बर्ड्स में, विभिन्न प्रकार के एनिमल्स में पाया जाता है। तो आदमी जहां एक और प्राइमरी होस्ट का दर्जा प्राप्त करता है, तो ये सभी के सभी वाइल्ड एनिमल्स और बर्ड्स, इनको हम अल्टरनेट होस्ट कहते हैं। यानी कि अगर आदमी नहीं होता है तो उसकी जगह पर दूसरे मैमल या बर्ड के अंदर ये पल सकते हैं। अब इनसे कोई कोई एनिमल ऐसा भी है जिसके अंदर इस पैरासाइट का लक्षण उत्पन्न नहीं होता है, उसमें एसिम्प्टोमेटिक कंडीशन में यह पैरासाइट इन्फेक्ट किए रहता है। तो ऐसे होस्ट को रिजर्वायर होस्ट कहा जाता है। Reservoir host are such host in which parasite lives and multiplies but does not does no harm. तो परिणाम यह होता है कि यह मॉस्किटो, सॉरी, यह हाउस, यह सैंड फ्लाई न सिर्फ आदमी से बल्कि जानवरों से भी आदमी तक और आदमी से जानवरों तक इस रोग का ट्रांसमिशन करते रहता है। यही कारण है कि इसका कंट्रोल करना अत्यंत कठिन हो जाता है। Leishmania donovani is digenetic parasite. The primary host is man or alternatively a wild animal, but the secondary host is Phlebotomus. इसके लाइफ साइकिल का एक हिस्सा आदमी या वाइल्ड एनिमल के अंदर है, तो दूसरा हिस्सा हर हाल में फ्लेबोटोमस यानी सैंड फ्लाई के अंदर है, जिसकी कई जातियां हैं। Phlebotomus argentipes, Phlebotomus sargenti, Phlebotomus papatasi इत्यादि कई स्पेसीज हैं इस सैंड फ्लाई के।
In human it infects mononuclear phagocytes such as spleen, liver, bone marrow. हमारे स्प्लीन और लीवर और बोन मैरो में विशेष तरह का फैगोसाइटिक सेल है, उनके अंदर ही जाकर ये रहता है। जो सेल दूसरों को मारकर खा सकते हैं वे सेल इस ट्रिपेनोसोमा का कुछ नहीं बिगाड़ पाते हैं। हमारा डब्ल्यूबीसी फैगोसाइटोसिस करता है और जर्म्स को किल करता है, लेकिन उसके अंदर भी जाकर ट्रिपेनोसोमा रह सकता है, मल्टीप्लाई कर सकता है। यानी ये एक बड़ा खतरनाक स्थिति है कि हमारे जो डिफेंस सेल हैं, जो फैगोसाइटिक सेल हैं, उन्हीं में जाकर के ये निवास करने लगता है। ज़्यादातर यह स्प्लीन के अंदर रहता है, लीवर और बोन मैरो में कम रहता है। अब इसके स्ट्रक्चर को देखें। Leishmania donovani has two distinct morphological forms. पहला रूप है इसका ए मास्टिगोट या लेस्मानिया फॉर्म। ए मास्टिगोट मतलब बिना फ्लैजिला का। During this stage the parasite is intracellular within cells of spleen और in WBC. It is almost oval in shape and has no flagellum. It is hardly 3 to 5 micrometer in size. It divides by longitudinal binary fission and multiplies. In a single host cell, as many as 50 Leishmania or sometimes up to 200 Leishmania can live. बिना फ्लैजिला का यह रूप सेल के अंदर रहता है। जब यह सेल के अंदर रहता है तो इसे कहीं लोकोमोशन करके जाने की ज़रूरत नहीं है, इसलिए इसके फ्लैजिला की भी ज़रूरत नहीं है। अब यह छोटा छोटा तीन से लेकर पाँच माइक्रोमीटर के आकार का है। अब एक डब्ल्यूबीसी का डायमीटर तो मान लिया कि उसका दस बारह माइक्रोमीटर होता है, लेकिन वो थोड़ा स्फेरिकल है, इसलिए पचास साठ लेस्मानिया का उसके अंदर पलना आसानी से संभव है। कभी-कभी यह स्प्लीन के सेल में दो सौ तक की संख्या में पाया जाता है। और दूसरा रूप है प्रोमास्टिगोट या Leptomonas form. When it comes out into blood or body fluid, it becomes slightly elongated and develops a flagellum. The flagellated form is found also in the stomach or crop of the sandfly, but the flagellum is slightly smaller. It is 15 to 30 micrometer long and 5 micron in breadth.
तो फ्लैजिला वाला फॉर्म को हम नाम दिए Leptomonas form. Actually Trypanosoma, Leptomonas, Chrysida और लेस्मानिया, ये चार तरह के फॉर्म्स होते हैं इस फैमिली में। तो इस फॉर्म का नाम हो गया लेप्टोमोनास फॉर्म। सबसे पहले जब यह सेल से बाहर निकलता है तो धीरे धीरे लंबा होते चला जाता है। अगला हिस्सा थोड़ा गोल लेकिन पिछला नुकीला होता है और फ्लैजिला आगे से ही उत्पन्न होता है। तो जब वह ह्यूमन बॉडी के अंदर रहता है तो फ्लैजिलम का आकार थोड़ा लंबा होता है, लेकिन ऐसा ही रूप जब किसी सैंड फ्लाई के अंदर उसके पेट में, उसके स्टमक में रहता है तो उसका फ्लैजिलम थोड़ा सा छोटा होता है। ये देखिए फोटोग्राफ है, आप आराम से इसमें फ्लैजिला बने हुए देख सकते हैं। कुछ जो ज़्यादा मैच्योर है, लॉन्ग स्पिंडल शेप नज़र आ रहे हैं, और जो तुरंत बने हैं वो थोड़ा ओवल शेप वाले हैं और उसमें फ्लैजिला है। यह लेस्मानिया स्टेन, लेस्मानिया को रंगने वाले स्टेन का भी नाम है लेस्मान स्टेन। इसी वैज्ञानिक के खोज के द्वारा यह रंगों का एक मिक्सचर तैयार किया गया था जिसका नाम है लेस्मान स्टेन। तो आपको लेस्मान स्टेन की मदद से रंगने के बाद ब्लड और बॉडी फ्लूइड में आराम से ट्रिपेनोसोमा देखना संभव होता है। ये देखिए एक आर्टिस्टिक डायग्राम है जो प्रो-, प्रोमास्टिगोट फॉर्म है, उसमें गोल्जी कॉम्प्लेक्स है, माइटोकॉन्ड्रिया है, न्यूक्लियस है और बेसल ग्रेन्यूल से निकलता हुआ एक लंबा सा फ्लैजिलम है। और जो एमास्टिगोट फॉर्म है बिना फ्लैजिलम का, उसमें भी गोल्जी कॉम्प्लेक्स है, न्यूक्लियस है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है और फ्लैजिला बनाने वाला बेसल ग्रेन्यूल है। यह इलेक्ट्रॉन माइक्रोग्राफ है लेस्मानिया का, जिसमें आपको स्पष्ट रूप से न्यूक्लियस दिखाया जा रहा है। न्यूक्लियस के अलावा इसमें माइटोकॉन्ड्रिया और एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम भी दिखाई पड़ते हैं, गोल्जी कॉम्प्लेक्स भी है। अलग-अलग फोटोग्राफ में अलग-अलग एंगल से ये दिखाई पड़ते हैं। अब आइए जरा इसके जीवन चक्र पर ध्यान दें। इसके जीवन चक्र में असेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इसमें नहीं पाया जाता है। फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोआ के अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कहीं नहीं मिलता है।
Leishmania lives in the blood and body fluid of animals like rat, cat, dog, fox and birds, where it multiplies asexually by longitudinal binary fission. अब वाइल्ड एनिमल में यह पल रहा है, उनके बिल में, मांद में घुस करके यह सैंड फ्लाई रहता है। वहीं उनके फीकस पर यह अपने अंडे देता है, जहां उसे प्यूपा और एडल्ट, लार्वा, प्यूपा और एडल्ट का निर्माण होता है। एनिमल्स का ब्लड इन्हें आराम से मिल जाता है, इसलिए उस अंधेरी जगह पर ये रह सकते हैं। लेकिन शाम होने के बाद ये वहाँ से निकलकर बाहर आते हैं। When the sand fly sucks blood of such affected animal, infected WBC comes into her stomach. हर कहने का मतलब फीमेल सैंड फ्लाई ब्लड सकिंग होती है, तो जब वह किसी होस्ट का ब्लड पीती है, किसी वाइल्ड एनिमल जिसके अंदर लेस्मानिया पाया जा रहा है उसका ब्लड पीती है, तो डब्ल्यूबीसी के साथ यह लेस्मानिया का एमास्टिगोट फॉर्म उसके स्टोमक में चला आता है। अब वहाँ डब्ल्यूबीसी पच जाता है, डाइजेस्ट हो जाता है और लेस्मानिया फ्री हो जाता है। WBC is digested and the Leishmania form develops into Leptomonas with slight shorter body and shorter flagellum. It is generally called promastigote. अब ये जो फ्लैजिलेटेड छोटा-छोटा प्रोटोजोआ हाउस, सैंड फ्लाई के स्टमक में बनता है, वहाँ वो बाइनरी फिजन करने लगता है। लॉन्गिट्यूडनल बाइनरी फिजन के द्वारा इसका डिवीजन होता है, तो इसकी संख्या काफ़ी बढ़ जाती है। अब कभी-कभी क्या होता है कि इसकी संख्या इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है कि इसके फ्लैजिला एक दूसरे में उलझ जाते हैं और उलझ कर एक गुच्छा बना लेते हैं। Soon after entering the gut, the amastigote gets coated with peritrophic matrix, which is composed of chitin and protein complex. This protects the parasite from digestive enzyme. यानी कि मच्छर के, मक्खी के या हाउस फ्लाई के अंदर, सैंड फ्लाई के अंदर अगर कोई पैरासाइट पाया जाता है तो निश्चित रूप से उस होस्ट के एंजाइम का, डाइजेस्टिव एंजाइम का उस पर असर नहीं होता है।
तो यह बेअसर कैसे होता है? तो इसका जवाब है कि इसके बॉडी के सेल के सरफेस पर पेरिट्रॉपिक मैट्रिक्स का कोटिंग होने लगता है जो काइटिन और प्रोटीन का बना है, और यह काइटिन और प्रोटीन रेजिस्टेंट होता है डाइजेस्टिव एंजाइम से, इसलिए ये डाइजेस्ट नहीं होते हैं, उसके अंदर सर्वाइव करते हैं। The mastigote travel to midgut and first transform into a weakly motile procyclic promastigote on the gut wall within 1 to 3 days. Sand fly के अंदर जब यह क्रॉप से आगे बढ़ता है तो मिडगट में पहुंचता है, वहां फ्लैजिला बना लेता है और दीवार में चिपक कर 1 से 3 दिन के अंदर यह डेवलप हो जाता है। The young promastigote secretes a neuropeptide that stops peristalsis of gut. The surface lipophosphoglycan of the promastigote serve as attachment to the gut epithelium. Midgut की दीवार में चिपकने के लिए इसके पेलिकल में लाइपोफॉस्फोग्लाइकेन यानी कार्बोहाइड्रेट का लिपिड के साथ एसोसिएशन है, जिसे एलपीजी या लाइपोफॉस्फोग्लाइकेन कहा गया। इसकी मदद से वह दीवार पर चिपकता है और यह एक न्यूरोपेप्टाइड सिक्रीट कर रहा है जो नर्वस सिस्टम को अफेक्ट कर रहा है, और इसके कारण क्या होता है कि सैंड फ्लाई के गट में पेरिस्टालसिस रुक जाता है, यानी जहाँ का तहाँ यह पैरासाइट स्थिर हो जाता है। These factor prevent the expulsion of promastigotes during excretion of the insect. Insect के फीकल डिस्पोजल के समय यह पैरासाइट फीकस के साथ बाहर न चले जाएं, इसका मुख्य कारण क्या है कि यह दीवार चिपक जाता है और यह पेरिस्टालसिस को रोक देता है। तो इसलिए मिडगट के अंदर ही ये प्रोमास्टिगोट स्थिर हो जाते हैं। ये देखिए, ये है सैंड फ्लाई, देखने में यह मच्छर जैसा लगता है लेकिन यह फ्लाई है। During 4 to 7 days, the peritrophic matrix is degraded by activity of chitinase. Pellicle नष्ट होता है। कैसे नष्ट होता है? तो काइटिनेज एंजाइम काइटिन को डाइजेस्ट कर जाता है।
This release the more active motile nectomonad promastigote that migrates anteriorly until they reach the thoracic gut. Now they turn into leptomonad promastigote and start binary fission as well as move forward. Midgut से ये प्रोमास्टिगोट वापस कहाँ जाते हैं तो फिर से क्रॉप में और इसोफेगस में पहुँचते हैं। मिडगट में इसको नेक्टोमोनाड फॉर्म, और जब ये वापस इसोफेगस और क्रॉप में जाते हैं तो लेप्टोमोनाड फॉर्म कहला, कहा जाता है। ये छोटे-छोटे फ्लैजिला वाले प्रोमास्टिगोट के दो फॉर्म हैं, नेक्टोमोनाड और लेप्टोमोनाड। नेक्टोमोनाड मिडगट में और लेप्टोमोनाड एंटेरियर यानी फोरगट में आ जाता है। अब ये वहाँ पर फिर बाइनरी फिजन करते हुए अपनी संख्या बढ़ाता है। ये देखिए लाइफ साइकिल है। छः से नौ दिनों के बाद प्रोमास्टिगोट मेटासिस्टिक हो जाते हैं। When the number of parasite become high in crop of the fly, their flagella become knitted with each other and a rosette shaped clump is formed that blocks the passage of passage from crop to midgut. जब इनके फ्लैजिला आपस में उलझ जाते हैं तो उलझ के एक बड़ा सा फूलनुमा गुच्छा बना लेते हैं। अब यह गुच्छा फोरगट और मिडगट के बीच के रास्ते को ब्लॉक करता है। तो ऐसी स्थिति में यह जो मील, यह जो ब्लड मील लेता है वह फोरगट से मिडगट में नहीं जा पाता है, ऑब्स्ट्रक्शन हो जाता है। परिणाम, जब यह कस के खूब दम लगाकर ब्लड किसी का चूसता है, किसी तरह क्रॉप फैल करके थोड़ा ब्लड खींचता है, लेकिन तुरंत ही जैसे वह रिलैक्स करता है यह ब्लड का वोमिटिंग कर देता है। ये चाहे तो अपने मन से भी, फ्लाई की ये विशेषता होती है कि अपने मन से खाए हुए चीज़ का उल्टी कर सकता है, जिसे रिगर्गिटेशन कहते हैं। लेकिन यहाँ मजबूरी में भी रिगर्गिटेशन या वोमिटिंग हो रहा है। When such a fly bites a healthy person, the blood along with parasite is vomited over skin of person. कुछ वैज्ञानिकों ने एनिमल के बॉडी के ऊपर ऐसे इन्फेक्टेड सैंड फ्लाई को रगड़ दिया स्किन के ऊपर। अब बाद में पता चला कि उस पैरासाइट को उस, उस एनिमल में पैरासाइट चला गया और Kalazar का लक्षण उत्पन्न करने लगा। यानी कि ब्लड को इंजेक्ट किया जाए ये जरूरी नहीं है। स्किन की सतह पर भी अगर सैंड फ्लाई अपना वोमिटिंग कर देता है, ब्लड का एक ड्रॉप गिरा देता है, तो एक एनिमल से लाया हुआ पैरासाइट फिर दूसरे होस्ट के अंदर पहुंच जाता है। मच्छरों में भी ये विशेषता होती है, कई बार वह भी वोमिटिंग कर देता है। इसलिए किसी भी इंसेक्ट को अपने बॉडी के सरफेस पर, हाथ इत्यादि पर बैठने पर उसी पर नहीं मारना चाहिए। तलहथी से मारते हैं आप, तलहथी में ये नहीं अंदर जाएगा, लेकिन आप सॉफ्ट स्किन पर इसे मार देते हैं तो हो सकता है कोई पैरासाइट आपके स्किन की सतह से खुद ब खुद अंदर चला जाए। Through blood it is carried to deeper tissue, especially spleen, where it infects spleen cell. अब स्किन से वह चला जाएगा ब्लड में, अब ब्लड से शरीर के विभिन्न हिस्से में चला जाएगा, खास करके वह स्प्लीन में जाकर, स्प्लीन के सेल्स में जाकर रहने लगेगा। Some metacystic promastigotes may enter bloodstream directly, where some are destroyed by macrophages cytolysis, but many are also taken up through phagocytosis by mononuclear phagocytes in liver, spleen and bone marrow. तो कुछ ऐसे हो सकते हैं जो ब्लड में डायरेक्ट चले गए और वहाँ पर जो डब्ल्यूबीसी के विशेष सेल हैं उनके द्वारा मार दिए गए, लेकिन उनमें से कई सारे जो स्प्लीन, लीवर और बोन मैरो में चले जाते हैं, वहाँ पर मोनोन्यूक्लियर फैगोसाइट्स के अंदर प्रवेश कर जाते हैं, यानी वह इन्फेक्ट कर देते हैं लीवर, स्प्लीन और बोन मैरो के सेल्स को। Inside the cells they undergo spontaneous transformation into oval shape amastigote. जैसे ये सेल के अंदर आता है कि धीरे धीरे इसका फ्लैजिला गल जाता है, गायब हो जाता है और इसका पेलिकल लूज हो जाता है, जिससे कि यह आसानी से ओवल शेप में बदल जाता है। फिर वहाँ बाइनरी फिजन करके अपनी संख्या बढ़ाएगा। Granulocytes selectively kill the promastigote by oxidative mechanism, while amastigotes are resistant. जो प्रोमास्टिगोट्स हैं फ्लैजिलेटेड, उनको हमारे ग्रेन्युलोसाइट्स, ग्रेन्युलोसाइट में कौन-कौन आते हैं, तो मोनोसाइट खासकर जो न्यूट्रोफिल्स हैं वह ग्रेन्युलोसाइट है, और जो मोनोसाइट है वह है ए ग्रेन्युलोसाइट। तो हमारे ब्लड के ग्रेन्युलोसाइट में है एसिडोफिल, बेसोफिल और न्यूट्रोफिल। तो न्यूट्रोफिल खास करके फ्लैजिलेटेड फॉर्म को किल कर सकते हैं, लेकिन जो नॉन फ्लैजिलेटेड फॉर्म है, एमास्टिगोट है, उस पर डब्ल्यूबीसी के एंजाइम का असर नहीं होता है।
When the surviving amastigote undergoes cell division using simple binary fission, multiplication continues until the host cell can no longer hold and rupture. Cell के अंदर जाकर यह बार बार बाइनरी फिजन करके, लॉन्गिट्यूडनल बाइनरी फिजन करके अपनी संख्या बढ़ाते चला जाता है। इतना बढ़ा लेता है कि वह सेल पूरी तरह से भर जाता है और अंततः वह सेल फट जाता है, जिससे कि ये फिर बाहर निकल जाए। ये बाहर निकल के अन्य सेल्स को फिर अटैक कर सकता है या वापस ब्लड और बॉडी फ्लूइड में आ सकता है। In a fully ingested cell there can be as many as 50 to 200 amastigotes which are released into tissue cavities. तो स्प्लीन के अंदर या बोन मैरो के अंदर सेल्स में घुसकर यह 50 से 200 डाउटर सेल्स बनाता है और फिर सेल के फटने पर निकलकर टिश्यू के कैविटीज में चला आता है और फिर नए सेल्स को अटैक करता है। इस तरह यह स्प्लीन को बुरी तरह से डैमेज करता है। स्प्लीन के स्वेलिंग के कारण पेट में बाईं ओर दर्द होने की संभावना बढ़ जाती है। बच्चों का स्प्लीन खासकर फूला हुआ दिखाई पड़ता है, तो इसको बोलते हैं स्प्लीनोमेगाली, यानी स्प्लीन का एनलार्जमेंट। दर्द होता है स्प्लीन फूला रहने के कारण स्टमक में ऊपर से पहचाना जा सकता है, लेकिन ऐसी स्थिति में फीवर नहीं होता है। यानी फीवर नहीं होगा तो हम कहेंगे कि ये इंक्यूबेशन पीरियड में है। Number of free amastigotes then enter the bloodstream where many are phagocytosed by macrophages. These free and phagocytosed amastigote in peripheral blood are then sucked up by blood feeding sandfly. तो जब यह एमास्टिगोट निकल कर स्प्लीन से ब्लड में आ जाता है और वहाँ डब्ल्यूबीसी उसे खा जाता है, लेकिन खाकर पचा नहीं पाता है, तो ऐसे कंडीशन में जब कोई सैंड फ्लाई इस अफेक्टेड पर्सन का ब्लड पिएगी तो उसके क्रॉप में फिर ये वापस चला जाएगा, यानी इसका लाइफ साइकिल इस तरह से पूरा हो जाता है। अब देखिए इस दौरान यह क्या-क्या खराबी उत्पन्न कर रहा है। तो सबसे कॉमन है visceral leishmaniasis. In spleen, Leishmania multiplies every day or alternate day and increases number. It results into spleen enlargement and swelling leading to pain, but no fever is caused. So this stage is considered as incubation period. After about 10 months, it leaves spleen and comes into blood circulation. It lives inside WBC and in single WBC as many as 50 parasites can be found.
These intracellular forms of Leishmania without flagella, and when it comes out of WBC it becomes elongated and develops flagellum for free swimming. तो WBC के अंदर रहते हुए यह 50 तक अपनी संख्या बढ़ाता है। WBC से बाहर जब ये निकल जाता है तो फिर फ्लैजिलम की उत्पत्ति करती है। तो ये जो फ्लैजिलेटेड फॉर्म है और मास्टिगोट्स हैं, इसको अब हम लोग लेप्टोमोनास या हर्पेटोमोनास फॉर्म करते हैं। It can move into body और viscera and release some toxic metabolites that cause consistently high fever from 99 degree to 104 degree. It is known as visceral leishmaniasis. It is more common in children. तो जो WBC flagellated होकर ब्लड में इधर उधर तैरता है, वही उसके विसरा में बॉडी फ्लूइड में चला जाता है और वहां जाकर के यह कुछ ऐसा टॉक्सिक, ऐसा जहरीला पदार्थ बनाता है जिसकी प्रतिक्रिया से बुखार होता है। तो बुखार का रेंज 99 टू 104 डिग्री है। हाई फीवर होता है, लेकिन मलेरिया की तरह एक निश्चित समय में यह बढ़ जाए और फिर नॉर्मल हो जाए, ऐसा नहीं होता है। यह जब बढ़ता है तो घटता भी है और बढ़ता भी है। दिन में कई बार यह घटने और बढ़ने का क्रम हो सकता है। इसलिए लगातार टेम्परेचर का एनालिसिस करना जरूरी है। आप इसका एक ग्राफ की तरह भी प्लॉटिंग कर सकते हैं। 99 टू 104 डिग्री यह रेंज कर सकता है। दूसरा फॉर्म है क्यूटेनियस लेशमानियासिस, जो कि अक्सर एडल्ट्स में होता है। यह लेशमानिया जो लेप्टोमोनास है, यह बॉडी फ्लूइड से टिश्यू फ्लूइड में चला आता है और स्किन के सतह पर पानी भरा हुआ घाव उत्पन्न करता है, स्किन लीजन्स उत्पन्न करता है। जब यह घाव फटता है तो अगल बगल पानी बह जाता है और फिर स्किन में घुस करके वहाँ डर्मिस में जाकर ग्रो करने लगता है। इस तरह एक फैलने वाला, एक पसरने वाला, बड़ा गंदा सा दिखने वाला घाव उत्पन्न होता है। यह घाव खास करके हाथ पर, चेहरे पर बहुत ज़्यादा संख्या में बना करता है। अब इस तरह के घाव को लोग ओरिएंटल सोर कहा, कहा करते हैं। ओरिएंटल रीजन हमारे इंडियन रीजन का नाम है। तो यहाँ होने वाला लेशमानिया के द्वारा स्किन प्रॉब्लम यानी क्यूटेनियस लेशमानियासिस की संख्या काफ़ी अधिक होती है। The lesion leaves life long scar and serious disability और स्टिग्मा।
बहुत सारे लोगों में इलाज करने के बाद धीरे-धीरे घाव का दाग मिटते हुए देखा जाता है, लेकिन हाथ पर और चेहरे पर इसका हल्का फुल्का धब्बा आजीवन रह जाता है, क्योंकि ये काफ़ी गहराई तक डर्मिस को और स्किन को डैमेज करता है, तो घाव का निशान लंबे समय तक रह जाता है। About 95% of cutaneous leishmaniasis cases occur in America, the Mediterranean basin, Middle East and Central Asia. यानी कई देशों में यह फैला हुआ रोग है। और तीसरा है mucocutaneous leishmaniasis. It leads to partial और total destruction of mucous membrane of nose, mouth, throat. नाक, मुंह, गले के एपिडर्मिस को, जो कि इसका म्यूकोसा लेयर है, म्यूकस सिक्रेटिंग एपिथेलियम है, उसको यह काफ़ी हद तक नष्ट कर देता है, खराब कर देता है। Over 90% of mucocutaneous leishmaniasis cases occur in Bolivia, Brazil, Ethiopia and Peru. अब ये देखिए, एक टेबल के थ्रू बताया गया है कि ये तीन तरह का लेशमानियासिस कैसे फैलता है और ये किन-किन अंगों पर अपना प्रभाव डालता है। अब Kalazar रोग को कैसे रोका जाए? ये नाम Kalazar बड़ा अजीब सा है। संस्कृत में इसे काल ज्वर, जानलेवा बुखार कहा गया। उस समय नहीं पता था कि यह किसी परजीवी से उत्पन्न होता है, इस रोग का कारण क्या है। लोग तरह-तरह का अनुमान लगाते थे। तो यह काल ज्वर जब पर्शियन इंडिया में आए तो उन्होंने इसका नाम बदल के रख दिया काला अजार। अजार मतलब रोग। और अब यह नाम कॉमन नेम Kalazar पूरी दुनिया में मान्य हो गया। The disease can not be prevented easily by control of the fly, as the fly lives in animals' dens and nest in the grasslands and forest. इसका जो सेकेंडरी होस्ट है या इंटरमीडिएट होस्ट है सैंड फ्लाई, वो तो खेतों में, ग्रासलैंड्स में, जंगल्स में, दियारा में, हर जगह बिल मांद के अंदर घुस के रहता है। तो आप किसी भी तरह इतने बड़े एरिया में जाकर इन सैंड फ्लाइज को तो नहीं मार सकते हैं, इसलिए इनका कंट्रोल मुश्किल काम है। तो हम क्या कर सकते हैं? तो सैंड फ्लाई के बाइट से बच सकते हैं।
The insect avoids bright light, so in the warehouses and granary inhabited with mice, bright light such as bulb can be used to prevent their growth. हमारी आबादी के आसपास गोदामों के अंदर ये रहते हैं जहाँ चूहे इत्यादि काफ़ी पाए जाते हैं। चूँकि इस इंसेक्ट को ब्राइट लाइट नहीं पसंद है, तेज रोशनी नहीं पसंद है, तो अगर उन वेयर हाउसेज में हाई पावर बल्ब लगा दिया जाए तो ऐसी स्थिति में ये इंसेक्ट वहाँ नहीं रहेंगे, वहाँ से भाग जाएँगे। They start flying at twilight. शाम की गोधूली वेला में ये जब हल्का धुंधला रहता है तो उस समय ये उड़ना शुरू करते हैं और तीन चार किलोमीटर दूर आदमी की आबादी तक ये उड़ के चले आते हैं। इसलिए ऐसा लगता है कि आधी रात के समय में एक्टिव हो जाते हैं, यानी आधी रात में जब आप नींद में रहते हैं तो इनके द्वारा काटे जाने की संभावना बढ़ जाती है। The best way to prevent is the use of mosquito net on the bed and the fine nets in the windows to prevent bite of mosquito and sandfly. हर तरह के कीड़े मकोड़ों से बचने के लिए जहां इनकी संभावना ज़्यादा है, घरों में खिड़कियों के बाहर महीन तार का जाल लगाया जाना चाहिए। बिछावन में वन टाइम इन्वेस्टमेंट है, आप अगर मॉस्किटो नेट का प्रयोग करते हैं तो कोई कीड़ा मकोड़ा आपको नहीं काटेगा। तो इस तरह आप मच्छर और मक्खियों से बच जाते हैं और इनके द्वारा फैलने वाली बीमारियों से भी बच जाते हैं। लेकिन अगर बीमारी हो जाती है तो, तो बड़े गर्व के साथ हम कह रहे हैं कि इसकी दवाई की खोज एक भारतीय वैज्ञानिक उपेंद्र नाथ ब्रह्मचारी ने किया। उन्होंने विसरल लेशमानियासिस को कंट्रोल करने के लिए जिस दवाई का दवाई की खोज किया या कहिए जिसका सिंथेसिस किया, वह स्टाइबामीन नाम का नाम की दवाई है, यूरिया स्टाइबामीन। इसका अलग अलग मॉडिफिकेशंस अब मार्केट में अवेलेबल है। जब इन्होंने इस दवाई की खोज किया, उसको सिंथेसाइज करके दवाई के रूप में यूज किया, तो काफ़ी दिनों तक लाखों लोगों के Kalazar से इलाज में मदद मिली। इस काम के कारण 1939 में इनका नाम नोबेल प्राइज के लिए रिकमेंड किया गया था, लेकिन दुर्भाग्य से नहीं मिल पाया।
अब जो दवाइयाँ पहले यूज होती थी उसमें पेंटावैलेंट एंटीमनी का कंपाउंड यूज होता था। सिल्वेस्ट्रॉल, स्टिलबेस्ट्रॉल और स्टाइबोसेन ग्लूकोनेट इसकी कॉमन दवाइयाँ हैं जो आज भी इफेक्टिव हैं। खासकर स्टाइबोसेन ग्लूकोनेट का सोडियम सॉल्ट मार्केट में अवेलेबल है। इसके अलावा अमेरिकन एजेंसीज एम्फोटेरिसिन का प्रयोग करती है और कुछ एंटी फंगल कंपाउंड जैसे कीटोकोनाजोल, फ्लूकोनाजोल, इनका भी उपयोग Kalazar के कंट्रोल के लिए किया जा रहा है। पारोमोमाइसिन और पेंटामिडिन पेंटामिडिन ये सब भी अच्छी दवाइयाँ हैं, लेकिन इन दवाइयों का उपयोग कम से कम छः महीने करना पड़ता है, जिससे कि ये स्प्लीन, बोन मैरो, लीवर इत्यादि में जाकर सभी पैरासाइट को नष्ट कर सकें। यह doctor Upendra Nath Brahmachari. Thank you sir, thank you for your invention of the medicine, the stibosine. Thank you very much.